पंकच पचारी वरिष्ट पत्रकार हैं और देश का जाना माना चेहरा भी हैं एंडे टीवी में सालों तक एंकर रहे पूर्फ प्यायम अन्मुहन सिंग के मीडिया सलाकार रहे और अब वो गो मीडिया समुका संचालन कर रहे हैं लेकिन विराट कोली से उनकी क्या अधावत है कोई समझ नहीं पा रहा है इसी महीने में ये दूसरी बार है कि वो ट्वीटर पर विराट कोली फैंस के निशाने पर आ गए हैं दिल्चस बात यह है कि अभी तक इस पूरे मामले में विराट कोली खुद सामने नहीं आहें या उनको पता ही नहीं है पहला वी बात तब हुआ जब विराट कोली के अनुशका शर्मा से शादी की तारीख और वेन्यू के बारे में खुलासा हुआ तब पंकच पचौरी ने एक ट्विट किया जिसका लबो लुआब ये था कि देश से बाहर जाकर इटली में शादी करने से देश के टूरिजम सेक्टर को जटका लगेगा अब हर कोई शादी करने इटली जाएगा खुशी के मौके पंकच के ट्विट विराट कोली के फैंस को बैड टेस्स कर लगा सोजम कर और ने पंकच पचौरी को धोया क्या आपको इन्वाइट नहीं मिला होगा आप मीडिया वालों से ही बचने के लिए महां गये होंगे आदी लेकिन यह महीना और साल खत्मी नहीं हुआ कि पंकच पचौरी ने फिर से विराट कोली लपेट लिया था जबकि अपकी बार तो विराट कोली से जुड़ा कोई मसला भी नहीं था जब पदमावती फिल्म का नाम पदमावत करने यह खबर आई तो पंकच पचौरी ने जरूरत है एक ने तो लिखा है कि कोली के बजाए राउल गांदी के सम्नियम से आखरी का आई हिटा कर दिखाओ तो मैं मान जाए अभी तक वराट कोली खामोशी रहे यह अलग बात है कि पंकच पचौरी ने दोनों बार ही टैग भी किया है SPNI नूसरूम की रिपोर्ट